नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में आज से नाइट कर्फ्यू, धारा 144, रात आठ बजे से सब कुछ बंद। झारखंड में आज गुरुवार 8 अप्रैल से 30 अप्रैल तक धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है। बता दें, राजधानी रांची समेत सभी 24 जिलों में यह प्रभावी रहेगा। इसके साथ ही आज से रात आठ बजे के बाद नाइट कर्फ्यू लगेगा। यह सुबह छः बजे तक लागू रहेगा। इस दौरान आपात स्थिति को छोड़कर घरों से निकलने की सख्ती मनाही है। तमाम दुकानें, बाजार और प्रतिष्ठान रात आठ बजे के बाद बंद रहेगा। यह कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जारी किए गए दिशा निर्देश हैं। सभी से अपील किया गया है कि नियमों का कड़ाई से पालन करें। मौसम विभाग ने झारखंड राज्य के कई जिलों के लिए बुधवार को येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, इसके तहत गुरुवार और शुक्रवार को राज्य के कई जिलों व हिस्सों में मौसम बदलाव की संभावना व्यक्त की गई है, जिसके तहत 8 अप्रैल को राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग के पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार व लोहरदगा में उष्ण लहर चलने की संभावना है। इसके अलावा उत्तर पूर्वी व दक्षिणी भाग के देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ व साहेबगंज के अलावा पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा व सरायकेला, खरसावां जैसे जिलों में कहीं कहीं मेघ गर्जन व वज्रपात होगी। बता दें, 9 अप्रैल को उत्तरी पूर्वी, मध्य व दक्षिणी क्षेत्र के पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार व लोहरदगा के अलावा रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, रांची, रामगढ़ जिला के कई हिस्सों में गर्जन, वज्रपात और तेज हवा चलेंगी। झारखंड में स्कूल बंद, लेकिन खुले रहेंगे आंगनबाड़ी केंद्र। कोविड 19 के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए राज्य सरकार ने फिलहाल स्कूलों को बंद रखने का निर्णय लिया है, लेकिन अब तक आंगनबाड़ी केंद्रों को लेकर कोई आदेश जारी नहीं किया गया है। स्पष्ट है कि आंगनबाड़ी केंद्र खुले रहेंगे। इसका झारखंड प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स एसोसिएशन ने कड़ा विरोध दर्ज कराया है। बता दें, एसोसिएशन ने इस विषय में समाज कल्याण निदेशक से हुई बातचीत का हवाला देते हुए कहा कि निदेशक ने कहा है कि आंगनबाड़ी केंद्र खुले रहेंगे, यह ऊपर के पदाधिकारियों का आदेश है। स्वास्थ्य मंत्री आठ को करेंगे निजी अस्पतालों के साथ बैठक। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में गुरुवार को सभी निजी अस्पतालों के साथ बैठक होगी। बता दें, बैठक में निजी अस्पतालों में बेड की क्षमता, उसके बढ़ोतरी, दवाइयों की उपलब्धता एवं वैक्सीनेशन की अद्यतन स्थिति एवं अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर विमर्श किए जाएंगे। सीएम हेमंत ने पुलिस को दिए सख्त आदेश। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सभी जिलों में पुलिस की सख्ती शुरू हो चुकी है। बता दें, पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर सभी जिलों में पुलिस व्यापक पैमाने पर मास्क चेकिंग अभियान चला रही है। वहीं भीड़ भाड़ वाले इलाकों में शारीरिक दूरी का पालन हो, इसे सुनिश्चित कराने के लिए जिलों में सीनियर पुलिस अधिकारी की घूम घूम कर व्यवस्था संबंधी जानकारी ले रहे हैं और अपने कनीय पदाधिकारियों को दिशा निर्देश भी दे रहे हैं।
ग्यारह अप्रैल से मुफ्त में झारखंड के सभी सरकारी प्राइवेट कार्यालयों में वैक्सीन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने कामकाजी वर्ग को बड़ी राहत दी है, जो जहां काम कर रहा है उसे अब वहीं कोरोना टीका लगेगा। इसके लिए राज्यों में तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें, झारखंड के सभी सरकारी और प्राइवेट कार्यालयों में कोरोना वैक्सीन लगेगा। इस महती अभियान की शुरुआत ग्यारह अप्रैल से होगी। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के लिए टीकाकरण अभियान में तेजी और लाने के तहत इस अभियान को शुरू कर रहा है। विश्व स्वास्थ्य दिवस पर झारखंड में नब्बे हज़ार सात सौ तिरानवे लोगों को लगा टीका। विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर बुधवार को राज्य में विशेष टीकाकरण अभियान चलाया गया। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के निर्देश पर चलाए गए इस अभियान में कुल नब्बे हज़ार सात सौ तिरानवे लोगों का टीकाकरण हुआ। इसमें छियासी हज़ार पाँच सौ चौरानवे लोगों को जहां पहली डोज लगी, वहीं इकतालीस सौ निन्यानवे लोगों को दूसरी डोज का टीका लगाया गया। रांची में मास्क चेकिंग अभियान में वसूला गया बयासी हज़ार रुपये। रांची में बुधवार को मास्क चेकिंग को लेकर ट्रैफिक पुलिस ने अभियान चलाया। बता दें, रात आठ बजे तक ट्रैफिक पुलिस ने एक सौ चौंसठ वाहनों से कुल बयासी हज़ार रुपये का जुर्माना वसूला है। गोंदा ट्रैफिक थाना ने सैंतालीस वाहनों का चालान काट कर तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला। वहीं जगन्नाथ ट्रैफिक थाना ने पैंतीस वाहनों का चालान काट कर सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला है। बोकारो स्टील प्लांट में वैकेंसी। बोकारो स्टील प्लांट में कई पदों पर भर्ती को लेकर नोटिस जारी किया गया है। बता दें, इच्छुक और योग्य उम्मीदवार प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से पढ़ें और अपनी योग्यता के अनुसार ऑनलाइन के द्वारा आवेदन करें। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार बोकारो स्टील प्लांट में मेडिकल ऑफिसर के पंद्रह पदों पर भर्ती को लेकर आवेदन मांगे गए हैं। बता दें, इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार निर्धारित किया गया है। आपको बता दें कि इन पदों पर ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तारीख 28 अप्रैल 2021 तक निर्धारित किया गया है। वहीं चयनित उम्मीदवारों का वेतन चौबीस हज़ार नौ सौ से लेकर पचास हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। बता दें, ऑनलाइन आवेदन के लिए W W W dot SAIL career dot com पर किए जा सकते हैं। झारखंड में तेरह सौ बारह नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से पाँच सौ बासठ, बोकारो से उनचालीस, चतरा दस, देवघर चौंतीस, धनबाद अड़सठ, दुमका उनचालीस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ उनचास, गढ़वा तेरह, गिरिडीह सत्रह, गोड्डा इकसठ, गुमला तैंतीस, हजारीबाग अड़तालीस, जामताड़ा छब्बीस, खूंटी तेरह, कोडरमा छब्बीस, लातेहार अट्ठाईस, लोहरदगा सोलह, पाकुड़ दो, पलामू तीन, रामगढ़ संतावन, साहिबगंज चौंतीस, सरायकेला दो, सिमडेगा ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम से इक्कीस मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में सात मरीज की मौत हुई है, जो रांची से चार, चतरा से एक, दुमका से एक और कोडरमा से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ इक्यावन है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सात हज़ार आठ सौ बहत्तर है। भारत में एक लाख छब्बीस हज़ार दो सौ पैंसठ नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख छियासठ हज़ार आठ सौ बानवे है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या नौ लाख पाँच हज़ार इक्कीस है।
केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा कोरोना संक्रमित। केंद्रीय मंत्री और झारखंड के पूर्व सीएम अर्जुन मुंडा कोरोना संक्रमित हो गए हैं। बता दें, बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में पश्चिम बंगाल और असम विधानसभा चुनाव प्रचार के बाद मंगलवार को दिल्ली लौटे थे। इस बीच उन्हें असहज महसूस हुआ। उन्होंने कोरोना जांच कराई, जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आया। इस बात की जानकारी श्री मुंडा ट्वीट पर दी है। मैट्रिक इंटर परीक्षा के सभी केंद्रों के दो कमरे बनेंगे आइसोलेशन रूम। राज्य में मैट्रिक व इंटर की बोर्ड परीक्षा चार मई से शुरू होगी। बता दें, परीक्षा के दौरान कोविड नाइन्टीन से बचाव के सभी दिशा निर्देश का अनुपालन सुनिश्चित करें। सभी परीक्षा केंद्रों के दो कमरे को आइसोलेशन रूम बनाए। किसी परीक्षार्थी में अगर कोविड नाइन्टीन के लक्षण दिखे तो आइसोलेशन रूम में उसके परीक्षा दिलाने की व्यवस्था करें। मंगलवार को जिला स्कूल सभागार में हुई बैठक में क्षेत्रीय उप शिक्षा निदेशक सह रांची के जिला शिक्षा पदाधिकारी अरविंद विजय ने उक्त निर्देश दिए। झारखंड डीजीपी ने चाईबासा के नक्सल प्रभावित पुलिस पिकेट का किया दौरा। झारखंड के पुलिस महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक नीरज सिन्हा ने बुधवार को पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाईबासा के टोंटो थाना अंतर्गत घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र में स्थित पुलिस पिकेट टोटो का दौरा किया। बता दें, यहाँ महानिदेशक ने उग्रवादियों के विरुद्ध वर्तमान में चल रहे अभियान तथा आगे चलने वाले अभियान की समीक्षा की। गैर अनुसूचित जिलों के शिक्षकों की बहाली कब होगी? हाईकोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में बुधवार को गैर अनुसूचित जिलों में शिक्षक नियुक्ति मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने सरकार के रवैये पर नाराजगी जताते हुए शिक्षा सचिव से पूछा कि आखिर गैर अनुसूचित जिलों में संस्कृत एवं इतिहास के शिक्षकों की अब तक नियुक्ति क्यों नहीं की गई। अदालत ने कहा कि जब सोनी कुमारी के मामले में बृहद पीठ ने यह स्पष्ट कर दिया है कि गैर अनुसूचित जिलों में हो रही नियुक्ति पर न तो किसी प्रकार की कोई रोक है और न किसी प्रकार की कोई कानूनी अड़चन है, तो फिर सरकार जेएसएससी की अनुशंसा पर नियुक्ति क्यों नहीं कर रही है। रांची सिविल कोर्ट में 22 अप्रैल तक फिजिकल सुनवाई पर रोक। रांची सिविल कोर्ट में 22 अप्रैल तक फिजिकल सुनवाई पर रोक लगा दी गई है। बता दें, न्यायायुक्त नवनीत कुमार ने इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दिया है। इस दौरान वर्चुअल सुनवाई होगी। बता दें कि इससे पहले 7 अप्रैल तक रोक लगाई गई थी। पूरे झारखंड में 30 अप्रैल तक धारा 144 लागू। झारखंड में बढ़ते कोविड 19 के मामले पर रोक लगाने के लिए मुख्यमंत्री Hemant soren की सरकार ने 30 अप्रैल तक राज्य में धारा 144 लागू कर दी है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant soren ने मंगलवार को हाई लेवल मीटिंग के बाद नया एसओपी जारी किया है। इसके तहत 30 अप्रैल तक राज्य में धारा 144, वहीं स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। सार्वजनिक स्थान पर पाँच से अधिक लोगों को एक साथ आने जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। सभी दुकानों और संस्थानों को रात आठ बजे के बाद बंद करना होगा। पार्क और स्विमिंग पूल बंद रहेंगे। जिम क्लब बंद रहेंगे। शादी विवाह को छोड़कर सभी सार्वजनिक कार्य निषिद्ध हैं। वहीं शादी ब्याह में केवल 200 लोग शामिल होंगे। केवल 50 लोग अंतिम संस्कार में शामिल हो सकते हैं। वहीं रेस्तरां और भोजनालयों अपनी क्षमता के 50 प्रतिशत पर ही काम करेंगे। पुलिस कर्मियों में संक्रमण रोकने के लिए एफआईआर के लिए थानों में लगेंगे ड्राफ्ट बॉक्स। रांची में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने संक्रमण से बचने के लिए आदेश दिया है। आदेश में कहा गया है कि पुलिसकर्मी व पदाधिकारी खुद को बचाने के लिए हर सतर्कता बरते और निर्देशों का अनुपालन करें। ड्राफ्ट बॉक्स और ऑनलाइन माध्यम से एफआईआर करने की प्रक्रिया फिर से शुरू की जाएगी। कम गंभीरता वाली शिकायतें थाने के ड्राफ्ट बॉक्स में डाली जाएँगी। हालात बिगड़े तो और कड़ाई करेंगे मुख्यमंत्री Hemant soren. झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren ने लोगों से अपील किया है कि जब तक मामला संगीन न हो, कोरोना संक्रमित लोग अपने ही घरों में होम आइसोलेशन में रहे ताकि अस्पतालों का बोझ बढ़े नहीं। कोई पॉजिटिव व्यक्ति हो और उसको खास दिक्कत न हो तो घर में ही रहकर इलाज करा सकते हैं। किसी को दिक्कत होगी तो तत्काल अस्पताल पहुँचा दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस तरह से अधिक जरूरतमंद लोगों का अस्पताल में इलाज हो सकेगा। लोगों से अपील करते हुए कहा कि वे बेवजह कहीं जमावड़ा न लगाएँ, स्थिति खराब हो सकती है और फिर सरकार कड़े निर्णय भी ले सकती है। महागठबंधन उम्मीदवार की जीत में कोई संदेह नहीं, रामेश्वर उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सह वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने बुधवार को कहा कि मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में महागठबंधन के झामुमो उम्मीदवार हफीजुल अंसारी के चुनाव जीतने में कोई संदेह नहीं होना चाहिए। वे मधुपुर उपचुनाव में महागठबंधन उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार के लिए दल बदल के साथ मधुपुर रवाना होने से पूर्व रांची कांग्रेस भवन में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उरांव ने कहा कि गठबंधन के उम्मीदवार प्रचंड बहुमत से जीत हासिल करेंगे। जिम संचालकों ने किया विरोध। धनबाद के कोयलांचल के जिम संचालकों ने बुधवार को गांधी सेवा सदन पहुंचकर झारखंड सरकार की जारी गाइडलाइन का विरोध किया। साथ ही जिम संचालकों ने सरकार के आदेश के खिलाफ अपने संस्थान को खुला रखने की घोषणा की है। दरअसल मुख्यमंत्री Hemant soren ने कोरोना के रोकथाम को लेकर मंगलवार को गाइडलाइन जारी किया था। इसमें अगले आदेश तक के लिए सूबे के तमाम स्कूल, कॉलेज, मनोरंजन पार्क आदि को बंद रखने का आदेश दिया गया है, जिसमें जिम भी शामिल है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank.